दोस्तों, tata steel की बात करें, यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज और निकल के आ रही है। अब tata steel की दूसरी कंपनी के मर्जर को भी एनसीएलटी ने मंजूरी दे दी है और इसीलिए यहाँ पे जो रिजल्ट कंपनी डिक्लेयर करने वाली थी उसको भी रोक दिया गया है। तो लगातार एक के बाद अब मर्जर की प्रक्रिया आगे बढ़ रही है, बहुत जल्दी ये पूरा मर्जर का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा देखें तो कुछ बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है tata steel को लेकर। क्या tata steel आने वाले समय में बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है, क्योंकि मर्जर के बाद वैसे भी इसका बिजनेस और खर्च में कटौती हो जाएगी। तो क्या ऐसे में इस समय tata steel में निवेश करना चाहिए या फिर उनकी सब्सिडीज कंपनी जिनका मर्जर tata steel में होने जा रहा है किसमें निवेश करें जिससे फ़ायदा होगा, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के कारोबार की बात कर ले। स्टॉक की शुरुआत हुई 135 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। कल की क्लोजिंग 134 के आसपास थी। इंट्राडे में 136 का हाई भी बना और जो लो है वो 134 का है, यानी कल के लेवल के आसपास स्टॉक है। कुछ समय के लिए थोड़ा सा आपको रेड होता हुआ दिखाई देगा स्टॉक, लेकिन काफ़ी अच्छी खरीदारी इस लेवल पे भी हो रही है। अंत में 135 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे 0.41% की तेजी थी। तो तेजी इतनी कोई खास नहीं, बाजार में तो काफ़ी अच्छी तेजी थी, लेकिन यहाँ पे स्टॉक पिछले जो दौड़ा है थोड़ी सी दबाव में दिखाई भी दे रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो 5 जनवरी को स्टॉक 133 के आसपास था, जहाँ पे 0.4% की गिरावट हुई थी। 8 जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग 132 के आसपास रही, जहाँ पे 1.2% की गिरावट हुई। और बात करें अगर 9 जनवरी की तो क्लोजिंग 133 के आसपास रही, जहाँ पे 1.3% की तेजी बनी। और 10 जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग 134 के आसपास रही, जहाँ पे 0.3% की तेजी बनी। और बात करें अगर 11 जनवरी की तो क्लोजिंग आपको 134 के आसपास होती हुई दिखाई देगी, जहाँ पे 0.6% की तेजी बनी। और आज भी हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है, यानी पिछले 4 ट्रेडिंग सेशन से पॉजिटिव क्लोजिंग हो रही है। बड़ी तेजी भले ना बने लेकिन क्लोजिंग पॉजिटिव हो रही है, यानी लोगों का रुझान पॉजिटिव बना हुआ है। वॉल्यूम लगभग एक जैसा ही है। पिछले एक महीने पहले इसका 4 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। 1 वीक पहले भी 4 करोड़ का वॉल्यूम होता, 2 करोड़ की ही डिलीवरी उठाई गई थी। कल वॉल्यूम थोड़ा सा कम होता, 3 करोड़ का वॉल्यूम होता, 1 करोड़ का डिलीवरी बेस कम हो, लेकिन आज फिर से 4 करोड़ का वॉल्यूम, यानी वॉल्यूम में स्टेबिलिटी है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, एक के बाद एक मर्जर को जो प्रक्रिया है उसको कंप्लीट की जा रही है। अब देख सकते हो कि 7 कंपनियों का मर्जर होना है tata steel में, तो देख सकते हो कि ऐसी कंपनियां अब धीरे धीरे इस प्रक्रिया से गुजर रही है। अब देख सकते हो कि एनसीएलटी ने टाटा मेटालिक्स लिमिटेड को tata steel में मर्जर को मंजूरी दे दी है। तो टाटा मेटालिक्स लिमिटेड आज अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही थी, लेकिन उसको Cancel कर दिया है। अब उन्होंने कहा है कि रिजल्ट हम बाद में घोषित करेंगे, यानी एक तरह से देखें तो अभी रिजल्ट नहीं आएगा। रिजल्ट की ये जो आज उनकी जो मीटिंग रखी गई थी उस मीटिंग को भी Cancel कर दिया गया है, इसकी जानकारी एक्सचेंज को दे दी गई है। तो कंपनी ने एक्सचेंज को कहा है कि जो रिजल्ट घोषित करने के लिए 12 जनवरी निदेशक मंडल की बैठक होने वाली थी, इसको हमने रद्द कर दिया है।
और एनसीएलटी ने गुरुवार को ही टाटा मेटालिक्स का जो विलय है वो tata steel में करने के लिए इस विलय को मंजूरी दे दी है, उसका आदेश दे दिया और इस वजह से रिजल्ट को हमने रोक दिया है। तो अब यह जो रिजल्ट होगा ये रिजल्ट tata steel के साथ में ही आएगा मर्जर के बाद। अभी कंपनी सेपरेट अपना रिजल्ट डिक्लेयर नहीं करेगी, रिजल्ट जो आएगा वो tata steel के साथ में आएगा। शेयर की प्राइस की बात करें तो आज फ्राइडे को 1075 के स्तर को छुआ है स्टॉक ने और देखो कि तीन जनवरी दो को यह फिफ्टी टू वीक का हाई इसने बनाया था 1094 का और इस समय tata steel की बात करें 136 के स्तर पे, उस हिसाब से देखें तो ये मर्जर की प्रक्रिया पूरी होने के बाद शेयर जो है वो जितने भी जो टाटा मेटालिक्स के शेयर होल्डर है उनको tata steel के शेयर दिए जाएंगे, जो रेशियो होगा उसके हिसाब से जो डिसाइड किया जाएगा। अगर हम टाटा मेटालिक्स के क्वार्टर टू के रिजल्ट की बात करें तो जो रिवेन्यू था वो seven hundred fifty eight point zero five crore के आसपास था, जो एक साल पहले eight hundred eighty one point seven seven crore के आसपास, जिसमें कमी आई है। और देख सकते हो कि खर्च जुलाई सितंबर 2022 में eight hundred sixty one point six four रुपये से घटकर six hundred ninety six point four one crore रुपये के आसपास आया। कंपनी का एबिटाडा नाइन्टी पॉइंट वन करोड़ रुपये के आसपास था, एबिटाडा मार्जिन इलेवन पॉइंट नाइन परसेंट आए। तो देख सकते हो कि टाटा मेटालिक्स ये फाउंड्री ग्रेड पिग आयरन के निर्माण में लगी हुई कंपनी है। Company end to end tech service की चेन प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। तो देख सकते हो कि अब ये मर्जर होने वाला है। इससे पहले tin plate company of India का जो मर्जर है ऑलरेडी रिकॉर्ड डेट भी उसकी आ चुकी है। अब यहाँ पे देख लो कि tata steel का शेयर जिसने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया, पिछले दिनों थर्टी थ्री परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। फिलहाल stock five day, ten day, twenty day, thirty day, hundred day और टू हंड्रेड मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। इस समय स्टॉक आप देखें न तो ओवरबोल्ट जोन में है न ही ओवरसोल्ड जोन में है। अब यहाँ पे कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ ने अगर आप देखें तो इसकी रेटिंग को रिड्यूस किया है और देख सकते हो कि यहाँ पे जो टारगेट था उसका 145 का पहले टारगेट है उसको घटा के 140 कर दिया है। कोटक का कहना है कि स्टॉक इस समय आगे आने वाले समय कुछ दबाव में दिखाई देगा क्योंकि स्टील सेक्टर दबाव में है, जिससे क्वार्टर फोर, अ, थोड़ा सा दबाव में दिखाई देगा। क्वार्टर थ्री में भी इसका निगेटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा। कुल मिला के उनका कहना है कि यूके की प्रॉब्लम अभी डिले हो रही है, अभी तक पूरा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ। तो ये तो कोटक की बात है, कोटक तो हर शेयर के साथ ऐसा ही करते हैं, चाहे वो सुजलॉन एनर्जी हो, यस बैंक हो, सबके टारगेट निगेटिव देते हैं, लेकिन शेयर की प्राइस डेफिनेटली बढ़ जाती है, तो कोई चिंता की बात नहीं है। वैसे देख सकते हो कि जो लक्ष्मीकांत शुक्ला है यस सिक्योरिटीज़ के मार्केट एक्सपर्ट, उनका कहना है कि स्टॉक 153 तक जा सकता है, स्टॉप लॉस 127 का लगाना है। तो काफ़ी अच्छे टारगेट दूसरे ब्रोकरेज हाउस की तरफ से आ ही रहे। से प्रभुदास लीलाधर की बात करें तो उन्होंने यहाँ पे इसकी रेटिंग को डाउनग्रेड किया है, जो पहले रेटिंग बाय की थी उसको एक्यूमुलेट किया है, लेकिन जो टारगेट है आप देखें तो इस समय 138 का रखा है, जो पहले 140 के आसपास था, फिर भी उनके हिसाब से इस लेवल से तेज़ी आगे बन सकती है। दूसरी तरफ आदित्य गग्गर देखें तो इसको बहुत लंबा टारगेट दे रहे हैं। आदित्य गग्गर प्रोग्रेसिव शेयर के एक का टारगेट यानी वन हंड्रेड एटी तक स्टॉक जा सकता है। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छे टारगेट निकल के आ रहे। आदित्य गर्ग के हिसाब से इसमें एक संभावना पॉजिटिव बनी है और जिस तरह से संभावना बनने लगी है, आप देखें तो आगे स्टील सेक्टर में मजबूती दिखाई दे रही है, इसकी प्राइस एक सौ अट्ठासी तक जा सकती है। टिप्स टू ट्रेड के अभिजीत के हिसाब से देखें तो एक 142 का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और सपोर्ट 131 का है और इसका टारगेट 115 का दिया। उनके हिसाब से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, नीचे 115 तक जा सकता है। अब यहाँ पे देख दो कि tata steel अपनी सात सब्सिडीज कंपनी का विलय करने जा रहे हैं और इस साल ये 2024 में कंप्लीट हो जाएगा। ये हमारे एमडी जो टीवी नरेंद्रन है tata steel के, उनकी तरफ से कहा गया कि हम इस पूरी की पूरी प्रक्रिया को कंप्लीट कर लेंगे 2024 में और इसके पीछे जो मकसद है कि बेहतर तालमेल रखने का और जो लागत है, इनपुट कॉस्ट है, उसको घटाना चाहते हैं और इसीलिए ये मर्जर की प्रक्रिया को आगे बढ़ा रहे हैं। अब tata steel का शेयर क्या इस लेवल पर खरीदारी करना चाहिए? तो सबसे बड़ी बात है कि इस समय देखें तो ग्लोबल मार्केट में स्टील की प्राइस कमी आई है। उसके पीछे वजह कि यूरोप ने 20 परसेंट जो स्टील का प्रोडक्शन उसको कम कर दिया, जिससे डिमांड बढ़ाने में आसानी हो। तो उसे डिमांड बढ़ाने के लिए कोशिश की जा रही है और यूएस के मार्केट में भी एक अच्छी तेज़ी की संभावना बनने लगी है। तो ये tata steel के लिए बेनिफिट है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, जो चैलेंज है, वो है चाइना। चाइना अभी देखो तो इस समय फिफ्टी परसेंट पूरा ग्लोबल मार्केट में उसका कब्जा है, प्रोडक्शन उनका जाता है सबसे ज़्यादा और वो तेज़ी से अपने प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं। तो इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम झेलना पड़ रहा है tata steel को चाइना की वजह से। लेकिन चाइना अपने डोमेस्टिक मार्केट में भी आप देखो तो बड़ा एक प्लेयर है और डोमेस्टिक मार्केट में भी काफ़ी अच्छी डिमांड निकल के आ रही है। इस समय जो इनकी क्रूड स्टील कैपेसिटी है वो 21 मिलियन टन्स के आसपास पर एनुअल है, जिसको आने वाले समय में वो 40 मिलियन टन्स तक भी पहुंचा देंगे। तो कुल मिला के लगातार कैपेसिटी को बढ़ाया जा रहा है। प्लांट की कैपेसिटी को बढ़ाने की वजह से प्रोडक्शन बढ़ेगा। कलिंग नगर में प्लांट में भी उनका जो एक्सपेंशन प्लान था वो कंप्लीट होता वो दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में आने वाले समय tata steel डेफिनेटली कमाल करेगा। तो बिल्कुल 2030 तक कंपनी अपना जो कैपेसिटी है उसको और डबल एक्सपांड करने जा रही है और ऐसे में आने वाले समय इसकी प्राइस बढ़ेगी और यूके की जो प्रॉब्लम है उसको भी अब सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे सरकार पूरा सपोर्ट कर रही है, वहाँ पे एक बड़ा इनको फाइनेंशियल पैकेज भी दिया जा रहा है। तो सारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी और यूरोप का बाजार भी इनके लिए अच्छा होगा। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक तो अच्छा मौका है कि इसमें आप खरीदारी करें। तो 11 अलग अलग जो एनालिस्ट है इसको देख सकते हो कि कवर करते हैं, उसमें सात इसमें बाय की रेटिंग दे रहे हैं और इसके अलावा दो जो है वो रिड्यूस की रेटिंग दे रहे हैं और बाकी जो है वो इक्वल रेटिंग दे रहे हैं। कुल मिला के जो पलड़ा भारी है वो यहाँ पे बाय का ही है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि एक अच्छी तेज़ी बन सकती है और ऐसे में आपको निवेश करना चाहिए tata steel में। अब यहाँ पे एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 130 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो एक स्टॉक 127 तक जा सकता है। गिरावट का माहौल ऐसे ही बना तो फिर 122 तक भी जाने की संभावना। पॉजिटिव माहौल बना तो 138 का पहला रेजिस्टेंस है, इसको पार किया तो स्टॉक 143 तक जाएगा और एक बार 143 निकल गया तो फिर 146 तक भी जा सकता है, डेढ़ सौ के आसपास जा सकता है, जो जेफरीज का टारगेट है। तो कुल मिला के आपको tata steel में इस समय खरीदारी करना चाहिए। मर्जर के बाद इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ेगी। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.